हेलो दोस्तो वेलकम टू बीवीसी फूचर टेकनोलजी दोस्तो साइंस और टेकनोलजी की मदद से हमारी रोधमर्रा की जिंदगी में काम आने वाले कुछ ऐसे गैजट्स त्यार किये गाते हैं जो के हमारे कामों को बहुत ही आसान कर देते हैं तो चलिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच ऐसे गैजट्स के बारे में जो के यकीनन आपको बहुती अमेजिंग लगने वाले हैं तो चलिए आराम से बैठिए और हमारी वीडियो को इंजवाई कीजिए नमबर एक हिमो दोस्तो हिमो एक ऐसी वाइक है जिसे आप अपने बैग में रखकर कहीं भी ले जा सकते हैं और जहां आपका दिल राइड करने को करें तो अपने बैग से इस वाइक को निकालिए और चंद ही सेकंड में इसको खोल कर और इस पर बैठ कर आप राइड करने के लिए तियार हो जाते हैं ये बहुती फ्लेक्सिबल मेटिरियल से बनी है ये काफी डियोरेबल है ये देखने में बहुती अमेजिंग और खुबसूरत भी है इसे चार्ज करने के बाद आप आसानी से 1 से 1.5 घंटा इसको उस्माल कर सकते हैं इसमें आप टाइम सट कर सकते हैं कि आपने कितनी रेंज तक कितने किलोमेटर का सफर कितने मिनिट में किया है इसमें एक LED डिस्प्ले उपर की तरफ लगा हुआ है इसमें आप मुसम की सूरतेहाल भी देख सकते हैं इसके टायर काफी पावरफुल हैं और इसके इलावा इसकी स्पीड 20 किलोमेटर फी गंटा है और इसका वजन सिरफ 15-16 किलोग्राम है इसके सामने की तरफ एक हैड लाइट भी लगी होती है और पीछे की जानब इस पर एक रेड लाइट भी लगी होती है इसमें मुबाइल चार्ज करने की सहूलत भी मुझूद रहती है नमबर दो क्लीन स्टेप एक्स टीसी दोस्तों आज कल करोना वाइरिस ने पूरी दुनिया में अपना खोफ और हिरास फिलाया हुआ है और इसके लिए हमें अपने आपको इस मिमारी से बचने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है जैसा के हाथ और मुझ को अच्छी तरह से दोना और अपने कपड़ों को साफ रखना और हम हाथ दोने के लिए हैंड सैनिटाइजर का इसमाल तो कर लेते हैं लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आपके शूद भी बैक्टेरिया और बहुत से जरासीन से भरे पड़े हो सकते हैं जी हाँ बिलकुल तो इसलिए बनाया गया है ये क्लीन स्टैप FTC सिस्टम इसमें आपको करना बस ये है कि आपको अपना पाउं कुछ इस तरह से इसके अंदर रखना है और हलका सा वजल डालना है जैसे ही आप अपना पाउं रखेंगे वैसे ही फोरन एक प्लास्टिक सैनिटाइजर कवर आपके शूद को नीजे से कवर कर लेता है और आपके शूद अच्छी तरह से कवर हो जाते हैं और आप जब चलते हैं तो इस तरह से बाकी जमीन पर बैक्टेरिया और जरासीन भी नहीं लग पाते और ये प्लास्टिक कवर अच्छी तरह से सैनिटाइजर होते हैं दोस्तो शाइन अल्टरा नेक्स्ट जनरेशन का एक फोटो स्कैनर है इसकी मदद से आप रोजाना किसी भी डॉकुमेंट्स और तसावीर को आसानी से फुल एच्डी स्कैन कर सकते हैं इसके अंदर 30 मेगा पिक्सल कैमरा लेंज लगा होता है इसमें आप हर तरहां की लेंग्विज से लेकर तसावीर तक को स्कैन कर सकते हैं वो भी चन्द सैकेट्स में आप इस स्कैनर को किसी भी तरफ मूव कर सकते हैं और इसे उठा कर अपने हाथ की मदद से किसी भी चीज़ को स्कैन कर सकते हैं ये डाकूमेंट्स को बहुत ही अच्छे तरीके से रीड करता है और ये स्कैनर ना कि तस्वीर की शकल में बलके ये आपको लिखा हुआ यानी पीडियाफ या वर्ल्ड फाइल में डाकूमेंट्स भी महया करता है आप इस स्कैनर को 150 डालर में खरीज सकते हैं तो बस आप अब इस पेजिस को उल्टाते जाएए और स्कैन करते जाएए और इसके इलावा इस स्कैनर को आप अपनी बैग में रखकर कहीं भी ले जा सकते हैं नमबर चार टेक्टिगोन स्किन टेक्टगोन एक नई किसम की टेकनोलजी है ये एक ऐसी टेकनोलजी है कि जिसकी मदद से आप अपने हाथ से किसी भी रुबोटिक चीज़ को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं जैसे के इसकी मदद से इसको अपने हाथ में पहन कर आप इसे गेम्स उगारा खेल सकते हैं मुबाल या कम्पीटर की डिस्पले को हाथ के अशारे से हरकत दे सकते हैं इसके इलावा और भी बहुत कुछ कर सकते हैं ये डिवाइस बिलकुल एक गलफ की तरह डिजाइन की गई है और इसे चलाना बहुत ही आसान है जब आप गेम्स खेर रहे हों तो आप अपने हाथों के सिर्फ अशारों की मदद से आप गेम्स को इस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं जिससे यकिनन आपको बहुत मज़ा आने वाला है और आपको इसके लिए किसी तार या वायर वगेरा की ज़रूरत भी नहीं पड़ती आप इसे बिलुटूट से कनेक्ट कर सकते हैं नमबर पांच डैजलर दोस्तों ये एक ऐसी नई डिवाइस है जो के आपकी जिन्दगी को बजाती है और आपको उन खतरों बरे लमहों से बाहर निकालती है जब आपके साथ जब कोई नहीं होता इस डिवाइस में इतनी तेज रोशनी होती है तेजिसे इनसान सही तरह से देख नहीं सकता और ये दुश्मन पर बहुत बुरा अटैक करती है जब कोई चोर या डाकू अचानक से आप पर हमला करने या आपको लूटने की कोशिश करता है तो फिर उसी वकत ये डिवाइस आपके काम आती है दिन हो या रात इसकी रोशनी इतनी तेज होती है कि दुश्मन की आखों में पड़ते ही उसकी आखों की रोशनी चंद मिन्टों के लिए चले जाती है और जिससे आप वहाँ से भाग कर अपनी जान बचा सकते हैं एक दफ़ा चार्ज करने के बाद आप पूरा देनी से इस्तिमाल कर सकते हैं और इसे आप 50 डालर में खरीज सकते हैं तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो वीडियो कैसी लगी कुमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा इसके लावा हमारे यूटुब चानल बीबीसी फ्यूचर टेक्नोलोजी को भी कर दीजेगा